हेलो नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप भी एक नया Smartphone लेना चाहते हैं और आपका बजट भी दस ग्यारह हज़ार रुपये है तो इस video में मैं आपको पांच Smartphone बताऊंगा जो कि आपको ग्यारह हज़ार की प्राइस के अंदर देखने को मिलेंगे, जहां पर आपको एक मीडियाटेक का Helio G85 processor देखने को मिलेगा और सिक्स हज़ार एम एच की बैटरी मिलेगी और फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलेगा और पीछे की तरफ फोर्टी एट मेगा पिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर परफॉर्मेंस के मामले में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखना। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लेना ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे जल्दी मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो अभी दोस्तों अगर बात करें पाँचवें Smartphone की, तो पाँचवें नंबर पर हमारे पास आता है पोको की तरफ से पोको एम थ्री। इस लिस्ट में दोस्तों जो भी Smartphone बताए हैं वो हमने परफॉर्मेंस को प्रायोरिटी देकर बनाए हैं। तो दोस्तों अगर पाँचवें नंबर पर देखें तो पोको एम थ्री के अंदर हमें six point five three inch की full H D plus I P S display देखने को मिलती है और यहाँ पर हमें फोर हंड्रेड निट्स ब्राइटनेस तक इसकी डिस्प्ले देखने को मिलती है। तो डिस्प्ले इसकी काफ़ी ब्राइट हमें देखने को मिलती है, तो डिस्प्ले में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके साथ ही इसके अंदर हमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। अभी अगर कैमरा देखें तो इसके अंदर हमें फोर्टी एट मेगा पिक्सल का ट्रिपल कैमरा देखने को मिलता है, जहाँ पर हमें फोर्टी एट मेगा पिक्सल का प्राइमरी कैमरा, दो मेगा पिक्सल का डेप्थ और दो मेगा पिक्सल का मैक्रो देखने को मिलता है। इसके साथ ही दोस्तों इसके अंदर हमें एक एट मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है और इसके फ्रंट और बैक दोनों से आपको थाउजेंड एटी पी तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। अभी अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो इसके अंदर हमें स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू देखने को मिलता है, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और ये हमें Adreno six ten G P U पर देखने को मिलता है। इसके साथ ही दोस्तों इस फ़ोन के अंदर हमें मी you आई ट्वेल्व देखने को मिलता है, जो कि एंड्रॉयड टेन पर रन करता है। तो इसके अंदर हमें एड्स वगैरह ज़रूर देखने को मिलेंगे, तो वो आप यहाँ से डिसेबल ज़रूर कर पाएंगे। इसके अलावा इसके अंदर हमें प्री इंस्टॉल्ड ऐप भी देखने को मिलेंगे, जो कि आप आराम से अनइंस्टॉल कर पाएंगे। अभी दोस्तों अगर बैटरी देखें तो इसके अंदर हमें छः हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, जो कि एटीन वोल्ट के फास्ट चार्जर के साथ आती है। इसके साथ ही दोस्तों इस फोन के अंदर हमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, स्टीरियो स्पीकर का ऑप्शन देखने को मिलता है और U F S two point one storage type देखने को मिलती है और L P D D R four RAM type देखने को मिलती है। और दोस्तों अगर प्राइस की बात करें तो इसका four G B sixty four G B वाला वेरिएंट हमें टेन ट्रिपल नाइन के अंदर देखने को मिलता है और four G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट हमें बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे में देखने को मिलता है। तो ग्यारह हज़ार की प्राइस के अंदर ये एक डिसेंट सा Smartphone है जो कि आप यहाँ पर परचेज कर सकते हैं। अभी अगर चौथे नंबर की बात करें तो चौथे नंबर पर आता है रेडमी की तरफ से रेडमी नाइन पावर। इसके अंदर भी दोस्तों में सिक्स पॉइंट फाइव थ्री inch की full H D plus I P S display देखने को मिलती है, जो कि फोर हंड्रेड निट्स ब्राइटनेस के साथ आती है और इसके अंदर भी हमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। अभी अगर कैमरे की बात करें तो इसके अंदर हमें फोर्टी एट मेगा पिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है, जहां पर हमें फोर्टी एट मेगा पिक्सल का प्राइमरी कैमरा, एट मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड, दो मेगा पिक्सल का मैक्रो और दो मेगा पिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है। तो आपको यहाँ पर फोटो क्वालिटी ज़रूर अच्छी देखने को मिल जाएगी।
इसके साथ ही इसके अंदर हमें एक एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो दोस्तों कैमरा डिपार्टमेंट में भी ये फ़ोन हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। इसके साथ ही दोस्तों इस फ़ोन के अंदर हमें स्नैपड्रैगन 662 देखने को मिलता है, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और ये हमें एडिनो 610 GPU पर देखने को मिलता है और ये भी हमें MIUI 12 पर देखने को मिलता है, जो कि एंड्रॉयड 10 पर रन करता है। तो इस फ़ोन के अंदर भी दोस्तों हमें प्री इंस्टॉल्ड ऐप और कुछ एड्स वगैरह ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। अभी अगर बैटरी की बात करें तो इस फ़ोन के अंदर हमें छः हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, जो कि 18 वोट के फास्ट चार्जर के साथ आती है। लेकिन दोस्तों बॉक्स के अंदर हमें 22.5 वोट का चार्जर देखने को मिलता है। इसके साथ ही दोस्तों इसके अंदर हमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, U F S two point two storage type और L P D D R four X RAM type देखने को मिलती है और इसके अंदर भी हमें स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है और टाइप सी का ऑप्शन देखने को मिलता है। अभी अगर प्राइस देखें तो इसका four G B sixty four G B वाला वेरिएंट हमें दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में मिलता है और इसका four G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में देखने को मिलता है। अभी दोस्तों अगर तीसरे नंबर की बात करें तो तीसरे नंबर पर आता है रियलमी की तरफ से रियलमी नार्जो 20। इस फ़ोन के अंदर दोस्तों हमें पीछे की तरफ प्लास्टिक बैग देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों दिखने में ये फ़ोन हमें काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम सा देखने को मिलता है। इसके साथ ही दोस्तों अगर की स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसके अंदर हमें 6.5 इंच की H D plus I P S display मिलती है और ये हमें 450 निट्स ब्राइटनेस के साथ देखने को मिलती है। तो ये फ़ोन भी हमें डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राइट देखने को मिलती है, तो आपको व्यू एंगल काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। इसके साथ ही इसके अंदर हमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। अभी अगर कैमरा देखें तो इसके अंदर हमें 48 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा मिलता है, जहां पर हमें 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। इसके साथ ही इसके अंदर हमें एक 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो दोस्तों अच्छी बात यह है कि इसके अंदर हमें कोई भी डेप्थ सेंसर नहीं देखने को मिलता है, जिसका कोई भी ज़्यादातर यूज नहीं होता है, वो सिर्फ एक नंबर बढ़ाने के लिए फ़ोन के अंदर लगा दिया जाता है। इसके साथ ही दोस्तों अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो इसके अंदर हमें मीडियाटेक का हीलियो जी एट्टी फाइव प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि ट्वेल्व एन एम पर बेस्ड है और ये हमें माली जी फिफ्टी टू जी पी यू पर देखने को मिलता है। तो परफॉर्मेंस के हिसाब से इसके अंदर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप अच्छी खासी गेमिंग इस फ़ोन के अंदर आराम से कर पाएंगे। अगर अंतुतु स्कोर देखें तो इसका अंतुतु स्कोर हमें लगभग 2 लाख से ऊपर देखने को मिलता है। इसके साथ ये Smartphone हमें रियलमी you आई के साथ देखने को मिलता है, जो कि एंड्रॉयड 10 पर रन करता है और इस फ़ोन के अंदर हमें छः हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, जो कि 18 वोट के फास्ट चार्जर के साथ आती है। अभी अगर दोस्तों बात करें बाकी फीचर्स की तो इसके अंदर हमें E M M C five point one storage type, L P D D R four X RAM type और टाइप सी का सपोर्ट देखने को मिलता है। अभी दोस्तों अगर बात करें प्राइस की तो इसका four G B sixty four G B वाला वेरिएंट हमें दस हज़ार चार सौ निन्यानवे में मिलता है और इसका four G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट हमें ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे में देखने को मिलता है। तो दोस्तों अगर आपका बजट दस हज़ार रुपये है और आपको अच्छा Smartphone चाहिए जहां पर आप गेमिंग वगैरह आराम से कर पाएँ तो आप यहां पर पाँच सौ रुपये बढ़ाकर इस फ़ोन को भी ले सकते हैं। अभी अगर दोस्तों दूसरे नंबर की बात करें तो दूसरे नंबर पर आता है हमारे पास रेडमी की तरफ से रेडमी नोट 9।
इस फ़ोन के अंदर दोस्तों में 6.53 इंच की full H D plus I P S display देखने को मिलती है, जो कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन के साथ आती है। तो दोस्तों इसके अंदर हमें प्रोटेक्शन काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है। इसके साथ ही दोस्तों इसके अंदर हमें 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है, जहां पर हमें 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है। इसके साथ ही इसके अंदर हमें 13 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। और इसके दोस्तों अगर हम बैक कैमरे की बात करें तो वहाँ से आप 4K तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। इसके साथ ही दोस्तों अगर बात करें इस फ़ोन के चिपसेट की तो इसके अंदर हमें मीडियाटेक का हीलियो जी एट्टी फाइव प्रोसेसर मिलता है, जो कि माली G fifty two G P U पर देखने को मिलता है। अभी अगर अंततः स्कोर देखें तो इसका अंततः स्कोर भी हमें लगभग 2 लाख से ऊपर देखने को मिलता है। और ये Smartphone भी हमें एम I U I 12 पर देखने को मिलता है, जो कि एंड्रॉयड 10 पर रन करता है। इसके साथ ही दोस्तों अगर बैटरी की बात करें तो इसके अंदर हमें पाँच हज़ार बीस एम एच की बैटरी मिलती है, जो कि 22.5 वोट के फास्ट चार्जर के साथ आती है। और इसके अंदर हमें रियर साइड में फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, एन एफ सी का सपोर्ट देखने को मिलता है, इंफ्रारेड पोर्ट देखने को मिलता है। और अभी अगर प्राइस की बात करें तो इसका four G B sixty four G B वाला वेरिएंट हमें दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के अंदर देखने को मिलता है। तो दोस्तों अगर आपको एक अच्छा कैमरा वाला Smartphone चाहिए जहां पर आप एक अच्छी खासी गेमिंग कर पाएंगे और आपको एक अच्छी खासी डिस्प्ले देखने को मिल जाए और रेडमी की ब्रांड वैल्यू चाहिए तो आप यहां पर इस Smartphone को भी ले सकते हैं। अभी दोस्तों जो पहले नंबर पर Smartphone आता है वो आता है इंडियन ब्रांड माइक्रोमैक्स की तरफ से, माइक्रोमैक्स इन नोट वन है। इस Smartphone के अंदर दोस्तों में 6.67 इंच की full H D plus I P S display मिलती है, जो कि 450 नीट्स ब्राइटनेस के साथ देखने को मिलती है। इसके साथ दोस्तों इस फ़ोन के अंदर हमें 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिलता है, जहां पर हम 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है। और इसके अंदर हमें 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। अभी अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो इसके अंदर हमें मीडियाटेक का हीलियो जी एट्टी फाइव प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि माली G fifty two G P U पर देखने को मिलता है। इसके साथ ही इसके अंदर हमें स्टॉक एंड्रॉयड का सपोर्ट देखने को मिलता है, तो इसके अंदर हमें कोई भी एड्स वगैरह ज़रूर नहीं देखने को मिलेंगे, आपको एक क्लीन एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। और दोस्तों इस फ़ोन के अंदर हमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, जो कि 18 वोट के फास्ट चार्जर के साथ आती है। और इसमें हमें एक रियर साइड में फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, E M M C five point one का सपोर्ट मिलता है, L P D D R four X RAM type देखने को मिलती है। अभी अगर प्राइस की बात करें तो इसका four G B sixty four G B वाला वेरिएंट हमें दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में मिलता है और four G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट हमें बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे में देखने को मिलता है। सो गाइस 11000 की प्राइस के अंदर यही कुछ Smartphone थे जो कि आपको बेस्ट वैल्यू ऑफ मनी देखने को मिलते हैं। और अगर आपको इस हिसाब से कोई ऐसा Smartphone है जो कि 11000 की प्राइस के अंदर है और हमारी इस लिस्ट के अंदर नहीं है तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और इस लिस्ट के अंदर जो भी Smartphone बताए गए हैं दोस्तों वो 10000 से और 11000 की प्राइस के बीच के बताए गए हैं। इसके साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूं दोस्तों आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।